हेलो फ्रेंड्स डेली हेल्टिप्स पर आपका स्वागत करती हूँ यहां आपको मिलेंगे हेल्ट्स रेलेटेड हर वीडियो वो भी फ्री में इसलिए अगर आपको वीडियो ची लगती हैं तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीचे दोस्तों आज के इस पीडियो में हम जाने वाले हैं अश्वागंदा के फायदेए ची हां फ्रेंड्स विस्सरे मनिश्य के शरीर की बहुत सारी प्राब्लम्स को दूर कने के लिए अश्वागंदा एक्छमतकारी औशदी के रूप में काम करती है और फ्रेंड्स ये हमारे शरीर को बीमारियों से बचानी के लावा हमारे दिमाग यानि हमारे ब्रेन और साथ हमारे हाट को हेल्दी रखता है और सभियों से अश्वागंदा का इस्तमाल जड़ी बूटी यानि हर्प्स के रूप में इस्तमाल किया जाता आ रहा है जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही सिद्ध बेनेफिशल है जी हाँ फ्रेंट्स साथी अश्वगंदा महिलाओं और साथी पुरुशों दोनों के हेल्थ के लिए फाइदिमन होता है और हाँ फ्रेंट्स अश्वगंदा अंटी ऑक्सिदेंट, अंटी इंफरमेट्री, अंटी बैक्टिरियल के साथ और भी कई सारे पोश्चक तत्वों से भरपूर होते हैं जो कि हमारे शरी को हेल्दी रगने में हेल्थ करता है इसके लावा श्वगंदा में पाये जाने वाले पोश्चक तत्व यान के निउट्रिंस, हमारे शरी को बैक्टिरिया, वाइरस और साथी किटानू यान के फ्रेंट्स, वाइरस और जर्म से लगने में हेल्थ करता है और शरी को हेल्दी रगता है तो आईए चौनते हैं अश्वगंदा का सीवन करना महिलाओं और साथी पुरुशों के लिए किस तरहां से फायदी मन होता है दोस्तों आईए सबसे पहले ही चौन लीते हैं अश्वगंदा का सीवन आपको कैसे करना है जी हाँ फ्रेंड्स अश्वगंदा का सीवन कनी का तरीका हमें मालूम होना बहुत ही जरूरी है जी हाँ फ्रेंड्स आपको बता दें कि बाजार में अश्वगंदा की जड़ का पाउडर या तो फिर सुखे रूप में या फिर ताज़े जड़के रूप में अवेलेबल होता है इसलिए फ्रेंड्स आप इसे मार्केट से बहुत यासानी से खरीच सकते हैं और हाँ अचकल तो पता अचली के भी अश्वगंदा पॉर्डर बाजार में अवेलेबल है आप चाय तो इसे भी खरीच सकते हैं फ्रेंड्स इसके बाद आप अश्वगंदा का सीवन करने के लिए दस मिर्ट के लिए पानी में अश्वगंदा पॉर्डर को बॉयल करके अश्वगंदा की चाय बिना सकते हैं और हाँ फ्रेंड्स आप याद रखे आपको एक कप पानी में सिर्फ एक चमच अश्वगंदा का ही इस्तमाल करना है इससे जिएदा इस्तमाल ना करें तो दोस्तों आईए चौन लेते हैं अश्वगंदा से होनी वाले फायदों के बारे में वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले इस यूसफल वीडियो को आप अपने दोस्तों और अपने फैमिली मिंबर्स के साथ जरूर शेकीचे और वीडियो हेलफ़ लगी तो लाइक जरूर करना सबसे पहला फायदा है फ्रेंड्स एनीमिया के लिए जी हाँ आप सोने से पहले अश्वगंदा जर के पौडर को गरम दूद के गलास के साथ भी ले सकते हैं जी हाँ फ्रेंड्स अश्वगंदा शरीर में आईरन को बढ़ा देता है हर दिन तीन बार एक ग्राम सेवन कने से फ्रेंड्स शरीर में खून की मातरा परसती है ग्रे होनी से भी रुपता है जी हाँ इससे प्रोटीन से बालों को टाकत आती हैं और साथी हमारे बाल मजबूत भी होते हैं इसलिए फ्रेंड्स आप अश्वगंदा का सेवन दूद या फिचाय के रुप में कर सकते हैं दोस्तों श्वगंदा में अंटी बैक्टीरियल और साथी अंटी मैक्रोबियाल प्रॉपर्टीस होते हैं जोकि विचायना में हुनीवले इंफेक्शन को कम करते हैं और साथी विचायना के सूजणयान की विचायनल स्वेलिंग और साथी खुजली से भी आपको रहा दिलाते हैं अश्वगंदा योनी के दुर्गन को भी कम करने भी काफी जिदा हैल्थ करता है इसलिए फ्रेंट्स आप अश्वगंदा का सीवन चाय के रुप में जरूर कीचे दोस्तों महिलाओं में लियू कोरिया की विचासे फ्रेंट्स उनका शडीर कमजोर यानिकी वीक होने लगता है जिसका असर उनके गरभाशे में भी पड़ता है लेकिन अश्वगंदा के सीवन सी महिलाओं को इस रोक से निचात मिल सकती है जी हाँ फ्रेंट्स इसके लिए अश्वगंदा, तिल, उड़त, गूर तथा घी को समान नातरा में लीचे इससे लड़ो बनाकर खाने से फ्रेंट्स लियू कोरिया में फायदा होता है इसके साथ ही अश्वगंदा और साथी दूद का सीवन कने से महिलाओं में बांचपन की समस्किया दूर होती है दो ग्राम इसके चूनों को दिन में दो बार गर्म दूद यान के मिल्क के साथ लेना अच्छा होता है इसके लावा फ्रेंट्स अगर पुरूशर में यौन क्षमता की कमी है तो फिर अश्वगंदा का सेवन करना बहुत ही ज़िदा फायदेमन है क्योंकि फ्रेंट्स ये ना सिर्म यौन क्षमता को बढ़ाने में हैल्थ करता है बलकि सेमन की क्वालिटी को भी सुधाता है इसके लावा ये पुरूशों में भी फर्टिलीटी को बढ़ावा देने में हैल्थ करता है इसलिए फ्रेंड्स अगर आपको infertility की problem है तो ऐसे में आप अश्वगंदा का सेवन ज़रूर कीशे दोस्तों अश्वगंदा हमारे आँखों की रोशनी को ठीक करने में help करता है ऐसे में फ्रेंड्स रोस रात को दूद के साथ इसका सेवन करने से हमाई आँखों की रोशनी को समानी कर देता है और अगर कोई व्यक्ति चश्मा पहनता है और वो अश्वगंदा का नियमी सेवन करना शुरू करता है तो चश्मे के पावर को अश्वगन्दा के मदद से कम क्या चा सकता है रोज दूद के साथ फ्रेंड्स अश्वगन्दा का सेवन करने से हमाई आँखों को हेलजी रखने के लावा हमें स्ट्प्रस के हुनी से भी बचाता है अश्वगन्दा में मौचोद अंटी आक्सिडेंड आपके इम्यून सिस्टम को मदबूत बनाने का काम करते हैं जो कि फ्रेंड्स आपको सर्दी जुखाम जिसी बीमारियों से लगने की शक्ती बदान करता है साते फ्रेंड्स अश्वगन्दा वाइट ब्लेड सेल्स और साते रवेट ब्लेड सेल्स दोनों को बढ़ाने का काम करता है जो कि कई सारे गंभी शारीरिक समस्क्या यान के फ्रेंड्स हमारे हेल्ट प्राब्लम्स में बहुत भी सिधा लाब धायक होते हैं इसके लिए फ्रेंड्स आप अश्वगन्दा का सेवन जरूर कीचे या आपके हेल्थ के लिए बहुत ही सिधा बेनेफिशल होता है दोस्तों अश्वगन्दा से टीबी यानि ट्यूबर किलोसिस में लाब होता है इसके लिए अश्वगन्दा की जर से चूर्ण बना लीची और इस चूर्ण की दो ग्राम लीची और इसमें ग्राम बड़ी पीपर का चूर्ण पांच ग्राम गी और साथी पांच ग्राम शहा को मिला लीची और इसका सेवन करने से TB की बीमारी में आपको बहुत ही सिदा फायदा होता है अश्वगंदा चूरन या फे अश्वगंदा पौडर की 2 ग्राम मातरा को गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से फ्रेंड्स कप्स की परिशानी से आपको छुटकारा मिलता है इसके साथे फ्रेंड्स पेट की बीमारी जैसे की स्टमक वाम्स यानकी पेट के कीड़े में आप अश्वगंदा चूरन का प्रयोग कर सकते हैं इसके लिए फ्रेंड्स आप अश्वगंदा चूरन में बराबर मातरा में बहेड़ा चूरन मिला लीचे इसे 2-6 ग्राम की मातरा में गूर्ट के साथ सेवन कने से फ्रेंड्स पेट के कीड़े यानि किस चमक वाम्स खत्म हो जाते हैं इसलिए फ्रेंड्स अगर आपको पेट में कीड़े हो गए हैं आप जरूर प्राय करके देखिए इसे आपको बहुत ही फायदा होगा दोस्तों अश्वगंदा के 30 ग्राम ताजा पत्तों को 250 मिली ग्राम पानी यानि वाटर में उपा लीचे और जब पानी आदा रहे जाए तो इसे चान कर इसे पी लीचे और फ्रेंड्स इसे एक सप्ता यानि वन मिक तक पीनी से कफ से होने वाली वाट तथा गाटिया रोग यानि एर्ट्रिटीस में विशेश फायदा होता है इसलिए दोस्तों आप इन प्राब्लम्स में अश्वगंदा को सीवन जरूर कीचे दोस्तों 10-10 ग्राम अश्वगंदा का पौडर तिलवा घी को लीचे और इसमें 3 ग्राम की मातरा में शेहद को मिक्स करकी जाड़े के दिनों में रोजाना 1-2 ग्राम की मातरा में से सेवन करने से आपका कमजोर शरीर मजबूत होता है और साथी फ्रेंट्स आपका शरीर हल्दी भी होता है इसी दिए आप इसका सेवन जरूर कीचे दोस्तों 2 ग्राम अश्वगंदा का पौडर तथा 1 ग्राम गीलोए का जूस को मिला लीचे और इसे हर दिन शाम को गुनगुने पानिया फिश रहत के साथ खाएंगे तो इससे पुराना बुखार यानी फीवर ठीक हो जाता है और आप हल्दी हुचवाएंगे दोस्तों धियान रहें कि अश्वगंदा का सेवन आप सीमीत मातरा में ही करें अध्यतिक सेवन ना करें क्योंकि इससे उल्ठिया यानि वामीटिंग हो सकती हैं इसके लावा फ्रेंड्स आपके पेट में गरबर भी हो सकती है साथी फ्रेंड्स लो ब्लड प्रेशर यानि लो बीपी वाले लोग इसे ना खाएं नीन ना आने पर अश्वगंदा का इस्थमान कुछ हद तक सही है लेकिन फ्रेंड्स नीन को बिलाने के लिए इसका बहुत स्यादा मातरा में सेवन कना नुक्सांद ये साबित हो सकता है इसलिए आप स्यादा मातरा में इसका सेवन ना कीचे हमेशा हर चीज़ का आप सीमित मातरा में ही सेवन कीचे तो दोस्तों ये थे अश्वगंदा से होनी वाली फायदी आप इसका सीवन कीची और अपने आपको बनाए हमेशा के लिए हेल्दी अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्योरी हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें तब तक के ये इच हेली, स्टे हेली और टेक केर, बाई